हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं चबूत्रे का लोकारपन किया गया लगुद्यों के संगथंमंति प्रकास इस 夏 गमलों से इस चबूत्रे का उध्ःबान कर गावन वालों को समर्पित किया गया चबूत्रे का निर्मान सव democracy नारायन राम गोविंद राम और अर्जुन राम पुरोहित द्वारा करवाया गया है उद्घाटन अफसर पर प्रकाश शंद्रगुपता ने कबूतरों को दाना डाला और चबूतरा गाउं वालों को समर्पत किया गया इस अफसर पर लगो द्योग भारती के संगठर मंती प्रकाश शंद्रगुपता ने जिरावल के मोड का परवत माला शेत्र में वड का एक पीपल के दो और उम्रा के दो पौधों का रोपन किया अंबाजी माता मंदिर का होगा जीरनधार इस क्रम में जिरावल गाओं के अंबाजी माता मंदिर के जीरनधार सुशोभी करण और चार दिवारी कारे के लिए नारायन राम पुरोहित की अधिक्षिता में 31 सदिस्यों की एक कमिटी का निर्धारन किया गया है ये कमिटी ग्रामिनों के सयोग से मंदिर का जीरनधार करवाएगी इस कमेटी में सवा राम चौधरी, जुहारा राम चौधरी, वजा राम प्रजापत, भका राम प्रजापत, कांतिलाल कोली, वना राम कोली, छेल सिंग ठाकोर, हर्मत सिंग देवडा, माधो सिंग, शांतिलाल पुरोहित, हमीर भाई पुरोहित, मुकेश भाई पुरोहित, र शोग जेन, रमेश रावल, दलपत राम भाट, चंदु भाई भील, पूजा राम भील, मुकेश सोनी, लक्षमन सुथार, कैलाश लोहार, जैता राम त्रिगर, मुकेश कुमार हरीजन, विक्रम कुमार ढोली, गोवा राम जोशी, अशोग कुमार अगरवाल और पुना राम को बतोर सदस से शामिल किया गया है, शीतला माता मंदर का होगा काया कल्प, जीरावल गाउस तर्च शीतला माता मंदर में जीर नोधार कार्य, चार दिवारी कार्य और सुशोभी करन कार्य भी ग्रामिनों और सरकार के सयोग से करवाया जाएगा, ये कार्य भी ग्रामिनों जनुपयोगी कार्या स्वर्गिय चौथी देवी छोगाराम पुरोहित की पुन्य स्मृति में उनके परिवार की ओर से पूर्प में भी अनेक जनुपयोगी कार्य करवाए गए हैं गाउं की शितला माता मंदर प्रांगार में कबूतरों के चबूतरे का निर्मान करवाकर गाउं को सुपूतर किया गया साथ ही मोड का पर्वत वाला जिरावल में जंगली जानवरों के लिए पीने की पानी की विवस्ता की गई थी जागरुक टेवे की जिरावल से अमरत प्रजापत की रिपोर्ट